हे एवरीवन, आज फिर मैं एक न्यू वीडियो लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। आ, वैसे तो लोग आ, या हम सब फैब्रिक कैनवस के ऊपर पेंटिंग करते हैं, लेकिन हम आज इस पे फैब्रिक से ही कुछ बनाने वाले हैं डिफरेंट। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना एंड कमेंट करना मत भूलना। सो, इसके लिए मैंने लिया है जो हमारे केक होते हैं उसका जो बेस आता है, एक एम डी एफ जैसा होता है, हार्ड होता है, तो मैंने वही यूज़ किया है। मैं इसमें cardboard यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि हम इसमें पानी को काफ़ी यूज़ करेंगे, तो cardboard हमारा उसके लिए सक्सेसफुल नहीं होगा। सो मैंने बेस लिए हैं दो, तो मैं दो बनाने वाली हूँ। उसके लिए फिर मैंने एक फैब्रिक दो फैब्रिक स्वॉच लिए हैं fifteen inches fifteen by fifteen inches के। तो आप कोई भी फैब्रिक आप यूज़ कर सकते हैं इसके लिए। तो अब मैंने इसके लिए लिया है आप पी ओ पी, आप चाहें तो वॉल पुट्टी ले सकते हैं या फिर वाइट सीमेंट ले सकते हैं। तो मैंने पानी के अंदर आ, मेरे पास पी ओ पी थी तो मैंने उसको ऐड कर लिया है। इस तरीके से मिक्स करके दोनों फैब्रिक को मैंने अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर दिया है। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा ऐड कर दिया क्योंकि मैंने आ, पहले पानी ऐड किया है। तो आप ध्यान रखें पा, पानी को ही पहले ऐड करें, क्योंकि अगर आप पहले पी ओ पी डालेंगे और फिर पानी डालेंगे तो उसमें लम्स आने के वो चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो पानी के अंदर पी ओ पी अच्छे से मिक्स हो जाती है। तो मैंने इसको अपना सही कंसिस्टेंसी देने के लिए ऊपर से और पी ओ पी ऐड की है। तो इस तरीके से इनको मैंने अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इनको निकाल लूँगी। इनमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स होने के बाद अब इस तरीके से मैं थोड़ा पानी इसका निचोड़ लूँगी। स्क्वीज़ करने के बाद मैं इसको इस तरीके से ओपन करके और इसकी कुछ लेयर बनाऊंगी कुछ इस तरीके से। तो इसकी जो हमें है थोड़ी क्रीज डालनी है, इस फैब्रिक को पूरा फोल्ड करते हुए इस तरीके से कुछ इफ़ेक्ट देना है, रिंकल इफ़ेक्ट, जो बहुत अच्छा हमारा लगेगा। ये बहुत ट्रेंड में चल रहा है आजकल, तो मैंने ये बनाया है। इस तरीके से मैंने दोनों एम डी एफ के ऊपर मैं इसको अच्छे से सेट कर लूँगी क्रीजेस बना के। तो ये क्रीज बनाने के बाद हम इसको ड्राई होने के लिए भी टाइम देंगे, इसको ड्राई होने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो अभी मेरा ड्राई हो गया है, तो मैं इसको देखो इस तरीके से पीछे का फैब्रिक, आप बहुत एक्स्ट्रा फैब्रिक अगर लेते हैं तो आप कट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको इस तरीके से फोल्ड करके और पीछे स्टेपल कर दूँगी। तो इसको बहुत केयरफुल हमें करना पड़ेगा क्योंकि इसके अंदर जो पी ओ पी लगी है वो हमारी कुछ उतर जाएगी या फिर इसको उसकी जो रिंकल है वो ख़राब कर देगी। तो बहुत केयरफुली हमें इसको पिन अप करना है। इस तरीके से स्टेपल करने के बाद मैं इसको अच्छे से फिनिश कर दूँगी।
देखिए ये मेरा अच्छे से फिनिश हो गया है। ये वैसे ही मेरे को बहुत सुंदर लग रहा है, लेकिन हम इसमें कुछ और भी करेंगे। तो इसको और अच्छी फिनिश देने के लिए जो मैंने पीओपी मिक्स की थी वो थोड़ी सी ऐसे जम गई है, ऊपर जो बची है उसी का मैं पेस्ट बना के उसमें फेविकोल ऐड कर दूँगी ताकि आ, ये अपने आप निकले नहीं, तो इसे बाइंडिंग अच्छी बन जाएगी। तो इसलिए मैंने इसमें फेविकोल ऐड कर दिया है। और थोड़ा सा मैं इसमें सिल्वर कलर ले रही हूँ थोड़ी सी शाइनिंग के लिए। तो इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसको भी अच्छे से उन रिंकल्स फैब्रिक के ऊपर अच्छे से पेस्ट बना के लगा दूँगी। जो एम डी एफ बोर्ड है हमारा उसके ऊपर भी हम इसको लगा देंगे अच्छा सा स्ट्रॉन्ग बेस बनाने के लिए, जैसों के काम जैसों की तरह काम करेगा हमारे लिए। तो इसको भी हम हम ड्राई होने के लिए फिर से रख देंगे। इसको बिना ड्राई किए आप कुछ भी कलर यूज़ मत करना, क्योंकि हमारा जो भी डिज़ाइन बनाएंगे हम वो ख़राब हो जाएगा। अभी मेरा ड्राई हो चुका है, तो मैं इसके ऊपर जो हाफ एम डी एफ है इसको मैं गोल्ड मेटलिक कलर से कलरिंग कर रही हूँ। तो इस पर हम देखते हैं कि कुछ कलरिंग कुछ और डिज़ाइंस टेक्सचर्स कुछ देने की मैं ट्राई करूँगी, तो कैसे देते हैं। इस तरीके से मेरा ड्राई होने के बाद मैंने ले लिया है। अब मैंने इसमें लिया है ब्राउन कलर। तो ब्राउन कलर के लिए मैंने पहले ट्राई किया है, मेरे पास ये कुछ आर्टिफिशियल फ्लावर्स थे, तो मैंने उस फ्लावर को इसमें डिप करके कुछ इस तरीके से मैं डिज़ाइन डालकर इफ़ेक्ट देने की ट्राई कर रही हूँ। अभी फ्लावर कंप्लीट करने के बाद भी मुझे ये बहुत अधूरा सा लग रहा था, तो मुझे अच्छा नहीं ये लग रहा था। तो देखते हैं इसकी पूरी लुक कैसी क्या लगती है। इसकी ये पूरी लुक ऐसे इस तरीके से आई है, तो मुझे इससे सेटिस्फेक्शन नहीं हुई, तो मैं इसको फिर से कलर कर देती हूँ वाइट, तो ये ब्लेंड हो जाता है कलर। ब्लेंड होने के बाद इसकी लुक कुछ ऐसी आएगी। आप चाहें तो इस पर कोई टेक्सचर ना देकर ऐसे भी अगर आप रखेंगे तो भी ये बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है। आप चाहे तो इसको पूरा बैकग्राउंड वाइट करके और सिर्फ रिंकल के साथ भी रख सकते हैं, तो भी बहुत सुंदर लगेगा। लेकिन मुझे भी कुछ कलाकारी करनी थी, तो मैं इस पर अभी कुछ और भी ट्राई करने की सोच रही हूँ। तो मेरे पास ये कुछ ऐसा शेपर था, तो इस पर मैं कलरिंग लग करके और इससे कुछ इफ़ेक्ट दूँगी।
इस तरीके से मैं शेप देने के बाद इसको एक साइड से इस तरीके से सारे इफ़ेक्ट डाल दूँगी रैंडम। इस तरीके से पैटर्न बन जाएंगे। तो ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा था मुझे। तो ये देखिए इसकी लुक कुछ इस तरीके से आई है। ये अब एक हमारा रेडी हो गया है। अब हम दूसरे की बारी है। ये मेरे पास एक शादी का कार्ड था जिसमें इस तरीके का कटआउट पैटर्न था, तो मैं इसको इस तरीके से रख के इसमें कलरिंग करने की सोच रही हूँ। तो देखते हैं ये कैसा लगता है। इस तरीके से हम कलर कर देंगे इसमें। ये कलरिंग हमें बहुत ही केयरफुल केयरफुली करनी पड़ेगी, वरना तो अंदर ही अंदर कलर फैल जाता है और हमें पता भी नहीं चलेगा। तो बहुत केयरफुल होकर हम ये कलरिंग करेंगे। कलरिंग डन होने के बाद इसका इफ़ेक्ट कुछ इस तरीके से आ रहा है। ये भी काफ़ी सही लग रहा है। तो ये होने के बाद अब इस पर हम रिंकल पे जो फैब्रिक और रिंकल्स हैं हमारे, इन पे मैं वाइट कलर से पेंट कर दूंगी इसको और अच्छा एनहेंस करने के लिए, नेचुरल लुक करने के लिए, जिससे कोई कह भी नहीं सकता कि हमने किस चीज़ से बनाया है। कोई बनने के बाद पता नहीं लग रहा कि ये फैब्रिक से ही है। तो ये इस तरीके से कुछ बहुत सुंदर लुक इसकी आई है। तो आपको ये wall decor या पेंटिंग आप कह सकते हैं कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे आपको न्यू न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बी सेफ, बाय बाय।